तो दोस्तों यदि आप एक YouTube क्रिएटर है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा और एक एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके करियर में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं यहाँ पे बात करूंगा YouTube monetization policy की, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है एक क्रिएटर के लिए। तो वीडियो को कंप्लीट देखने के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे हेल्पफुल कंटेंट आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी हाल ही में कुछ दिन पहले एक अपडेट आया था और मैंने आपको बताया था इस अपडेट के बारे में कि भाई अभी क्या होगा, जो YouTube की मोनिटाइजेशन पॉलिसी है इसमें थोड़ी सी सख्ती बरतेगा YouTube. कैसे बरतेगा बताता हूं। जब आप अपनी वीडियो को अपलोड करते हैं, अपलोड करने के बाद जब उसका मोनेटाइज ऑन करते हैं, उसके बाद एक फंक्शन आता है ad suitability, जिसको हम देखते हैं सेल्फ सर्टिफिकेशन के रूप में। तो यहाँ पे कई पॉइंट्स हमारे सामने दिखाए जाते हैं। हम क्या करते हैं, सारे पॉइंट्स को पढ़ते नहीं है या हमको उनके बारे में नॉलेज नहीं होती और नन ऑफ अबव में क्लिक करके सबमिट कर देते हैं, यानी सेल्फ सर्टिफिकेशन में उस वीडियो को ओके कर देते हैं और उस वीडियो को तुरंत मोनेटाइज कर दिया जाता है। लेकिन YouTube अब यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर आपको नहीं पता इन बातों का मतलब तो आप ध्यान से समझ लीजिए। अगर आप गलत तरीके से सेल्फ सर्टिफिकेशन का मिसयूज करेंगे और आपकी वीडियो अगर पाई गई एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं है तो YouTube आपको पेनल्टी दे सकता है। अब जब मैंने अपडेट दिया तो बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया कि सर जो सेल्फ सर्टिफिकेशन के जितने भी पॉइंट है इनको आप एक्सप्लेन कीजिए। तो चलिए आज मैं एक एक पॉइंट को पूरी तरह से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा ताकि आप समझ जाएं कि आपकी जो वीडियो है जो आप अपलोड कर रहे हैं उस पर आगे से आपको नन ऑफ अबव करना है या फिर नहीं करना है। तो चलिए मेरे कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ आपको प्रैक्टिकली समझा देता हूं। तो दोस्तों कुछ ही दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड किया था YouTube 2022 में वीडियो अपलोड करने से पहले देख लेना, और इसमें मैंने काफी सारे पॉइंट डिस्कस किए थे। और जो हमारा एक पॉइंट था वो ये था कि आपको जो वीडियो है वो गूगल क्रोम से ही जाके अपलोड करनी चाहिए, चाहे आप मोबाइल इस्तेमाल करते हो, चाहे लैपटॉप, चाहे डेस्कटॉप। क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए मैंने क्रिएट किया और कोई भी रैंडमली एक वीडियो यहाँ पे अपलोड में लगा दी, तो यहाँ पे मैं कोई भी रैंडमली एक वीडियो जो है अपलोड में लगा देता हूँ। जब हम वीडियो को अपलोड करते हैं तो अब क्या होता है, जब वो वीडियो अपलोड हो जाती है तो हम करते हैं उसको मोनेटाइज, और उसके बाद ही आता है ये सेल्फ सर्टिफिकेशन का पंगा। तो अभी YouTube इस पर सख्त हो गया है। तो अब क्या करेंगे, अगर हम गूगल क्रोम से नहीं करेंगे अपलोड तो हमारे सामने सेल्फ सर्टिफिकेशन आएगा ही नहीं। तो चलिए इस वीडियो को अपलोड होने देते हैं। जैसे मैं मान लीजिए मोनेटाइज में गया और यहाँ पे मैंने मोनेटाइज ऑन किया, ऑन किया, इसके बाद ad suitability आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है, ये रहा ad suitability. इस पे हम जैसे क्लिक करते हैं तो ये हमारे ad suitability के ऑप्शन है। अब मैं आपको बता दूं इसमें बहुत सारे पॉइंट है और यहाँ पे देखिए क्लियर लिखा भी गया है कि हमने अपनी जो गाइडलाइंस है इनको अपडेट किया है और क्लेरिफाई किया है पॉलिसीज को। अगर आप इसमें गलत कुछ करेंगे तो आपको पेनल्टी भुगतनी पड़ सकती है, थोड़ा सख्त हुआ है YouTube इसमें। और ये सारे पॉइंट है, ये सारे के सारे पॉइंट है। तो अभी तक क्या करते हैं, अगर मान लीजिए आपने वीडियो अपलोड कर दिया, आप इन पॉइंट पे ध्यान नहीं देते और सीधा क्या करते हैं, यहाँ पे टिक करते हैं और सबमिट कर देते हैं रेटिंग, तो आपकी वीडियो मोनेटाइज हो जाती है। लेकिन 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 आपको इन पॉइंट को समझना चाहिए। एक एक पॉइंट को मैं समझाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पे जो पहला पॉइंट है यह है इनअप्रोप्रिएट लैंग्वेज, यानी कि मान लीजिए आप अपना जो वीडियो अपलोड कर रहे हैं उसके अंदर गंदी गंदी गालियां भरी पड़ी है फर्स्ट थर्टी सेकंड के अंदर। इसके अलावा यहाँ पे थंबनेल पे भी गालियां भरी पड़ी है, टाइटल में भी गालियां भरी पड़ी है, तो ऐसे में आप उस पर नन ऑफ अबोव नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है वो वीडियो एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली ना हो। यानी कि अगर ज़्यादा गाली है तो स्ट्रॉन्ग प्रोफेनिटी, आप देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है स्ट्रॉन्ग प्रोफेनिटी है तो। इसके अलावा मैं आपको बता दूं सारे पॉइंट के नीचे हेल्प आर्टिकल है, आपको अगर डीपली पढ़ना है तो आप हेल्प आर्टिकल पे क्लिक करके पूरा आर्टिकल पढ़ सकते हैं। बाकी इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। दूसरा यहाँ पे है एडल्ट कंटेंट। अगर आपके जो वीडियो है उसके अंदर कोई एडल्ट कंटेंट का यूज़ किया गया है, जैसे चाहे वो कंप्यूटर जनरेटेड विजुअल्स हो या फिर फुल न्यूडिटी हो, सेक्सुअल एक्ट्स हो, कुछ भी हो, या आपने ब्रेस्ट वगैरह जो है वो शो किए हो, इस तरह की जो चीज़ें हैं, चाहे भले ही थंबनेल पे हैं चाहे भले ही वीडियो के अंदर है, तो भी हो सकता है ये वीडियो आपकी एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली ना हो। अगला जो पॉइंट है वो है वायलेंस। आपकी जो वीडियो है, थंबनेल है, उसके अंदर आप किसी को ऐसी चीज, ऐसी सिचुएशन क्रिएट करें जो किसी को हर्ट करती है, कोई डैमेज आप दिखा रहे हैं, कोई इंजरी आप दिखा रहे हैं, कोई खतरनाक एक्सीडेंट आप दिखा रहे हैं, ग्राफिकली अगर आप दिखा रहे हैं और वो नॉन एजुकेशनल है, डेड बॉडीज वगैरह दिखा रहे हैं, नॉन एजुकेशनल वीडियो है, तो भी वो एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं होगा। इसके अलावा आता है शॉकिंग कंटेंट। ऐसा कोई कंटेंट जिसको देखने के बाद जो यूज़र है वो अपसेट होते हों या फिर शॉक हो जाते हों, कोई ऐसा ह्यूमन और एनिमल बॉडी पार्ट आप दिखा रहे हैं, लेकिन वो जो कंटेंट है वो आपका एजुकेशनल नहीं है, तो उस तरह के कंटेंट भी एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं है। इसके बाद आता है हार्मफुल और डेंजरस एक्ट। इस तरह के जो एक्ट है जिसमें किसी को हेल्थ रिस्क हो रही हो या कोई आप स्टंट दिखा रहे हो या कोई एक्सीडेंट पे फोकस कर रहे हो, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो भी यहाँ पे जो है एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं होती है। ठीक है, हेल्प आर्टिकल यहाँ पे भी आपको दिया गया है, हर पॉइंट पे दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे आता है अगला पॉइंट, रिक्रिएशनल ड्रग्स कंटेंट। अगर कोई आपका ऐसा वीडियो उसमें ड्रग्स को ग्लोरीफाई किया गया है, कुछ इनलीगल ड्रग्स के बारे में बात की गई है, कैसे बाय करते हैं, कैसे बनाते हैं, कैसे सेल होते हैं, इन चीज़ों में भी आप जो है एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली या कंटेंट नहीं रहेगा। इसके बाद आता है इन इनेबलिंग डिसऑनेस्ट बिहेवियर। तो ये जो डिसऑनेस्ट बिहेवियर है ये होता है कि आप उसको प्रमोट कर रहे हैं, आप कोई मलिशियस तरीके से वेबसाइट को प्रमोट कर रहे हैं। इवन यहाँ पे ये भी देखा गया है कि आप कंटेंट बना रहे हैं उसमें मिसलीड कर रहे हैं, यूजर को चीट कर रहे हैं। इवन आप ऐसा कुछ कर रहे हैं कि मान लीजिए कोई सॉफ्टवेयर है जो किसी ने बनाया है वो पेड है, आप उसको क्रैक वर्जन वगैरह करके या फिर चोरी से लोगों को देने की कोशिश कर रहे हैं कि इसका ये क्रैक मिल जाएगा, वे क्रैक मिल जाएगा, तो वो चीज़ें भी एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं होती है।
इसके अलावा आता है अगला point, hateful and derogatory content. कोई ऐसा कंटेंट जो किसी ग्रुप को या इंडिविजुअल को हेट फैलाता है, कोई हेट स्पीच आपने दी है, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो भी यहाँ पे जो है एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं मानता यूट्यूब। अगला जो कोई है ये है, जैसे कि आप किसी गन के बारे में बात करते हैं, कोई फायरमैन रिलेटेड जो कंटेंट होते हैं उन सब के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो भी एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं होती है। या मान लीजिए आप ऐसी कोई वीडियो में बात बता रहे हैं, ऐसी कोई चीज़ बता रहे हैं जो इन्वायरमेंट के लिए सेफ नहीं है, वो चीज़ें हैं। इसके अलावा सेंसिटिव इवेंट की अगर बात करें तो उनमें भी आता है, जैसे कि आ, कोई वॉर हुई है उसके बारे में कुछ आप कंटेंट बना रहे हैं, एजुकेशनल नहीं है लेकिन आपका कंटेंट, कोई टेररिस्ट अटैक की फुटेज दिखा रहे हैं या कोई डेथ ऑफ ट्रेजेडी दिखा रहे हैं, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो भी बिल्कुल भी जो है एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली नहीं होती। और इसके अलावा लास्ट में आता है कंट्रोवर्शियल इशू, ऐसे इशूज जिन पे कोई कंट्रोवर्सी हो सकती है या कोई कंट्रोवर्शियल इशू है, आप उसको आ, कोई एजुकेशन कंटेंट नहीं है लेकिन आप उसको बस आ, अलग ही लैंग्वेज में आप उसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर कोई ड्रामा बना रहे हैं, कुछ इस तरह की जो चीज़ें हैं ना, ये एक्चुअल में क्या है कंट्रोवर्शियल वगैरह, ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये आपकी वीडियो में नहीं होने चाहिए। अगर आप वीडियो अपलोड कर रहे हैं, आप देख रहे हैं कि अरे सारे के सारे पॉइंट उस वीडियो के अंदर नहीं है, इसका मतलब वीडियो एडवर्टाइजमेंट फ्रेंडली है, तो आपको क्या करना है, फिर तो आपको आराम से वीडियो को कर देना है अपलोड। और नीचे जो ऑप्शन है मैं आपको दिखाता हूं अभी, नीचे जो ऑप्शन है नन ऑफ अबव, उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे सबमिट फॉर जो रेटिंग, सबमिट रेटिंग है इस पे सबमिट करना है। इसका मतलब है सेव फॉर एड्स, यानी कि हमने खुद ने बोल दिया है कि भाई इनमें हमारे जो कंटेंट है उसमें ये चीज़ें नहीं है तो हमारे जो कंटेंट है उसको मोनेटाइज कर दिया जाए। लेकिन अगर इनमें से कोई भी पॉइंट है आपकी वीडियो के अंदर और फिर हम सबमिट कर देते हैं तो ये तो यूट्यूब के एल्गोरिथम हम चीट कर रहे हैं, हम जबरदस्ती हमारी वीडियो को मोनेटाइज करवा रहे हैं, तो अगर यूट्यूब उस वीडियो को पकड़ लेता है तो आपको पेनल्टी भुगतनी पड़ सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने सेल्फ सर्टिफिकेशन से रिलेटेड जितने भी पॉइंट थे सबको एक्सप्लेन किया, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ज्यादा डीपली समझना है तो मैंने आपको बताया सबके हेल्प आर्टिकल है, आप उनको भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अब इस जो फीचर है सेल्फ सर्टिफिकेशन का, इसको मिसयूज बिल्कुल मत कीजिएगा, वरना आपको पेनल्टी भुगतनी पड़ सकती है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।